पॉलिसी बाजार पर एक करोड़ रुपए का टर्म लाइफ इंश्योरेंस केवल चार सौ पचास रुपए महीने से शुरू। वाह!
नमस्कार, मैं Kadambini Sharma हूं आपके साथ। साल खत्म हो रहा है और इस साल में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसा क्या कुछ हुआ है जिसका असर भारत पर सबसे ज़्यादा पड़ेगा, इस पर डालते हैं एक नज़र। सबसे पहले बात करते हैं भारत और चीन के रिश्तों की। 2020 में जो गलवान वैली में झड़प हुई थी भारतीय सेना और पीएलए के बीच, जिसमें 20 भारतीय सैनिक शहीद हुए थे, उसके बाद हालात अब तक सामान्य नहीं हुए हैं। बार-बार भारत ये कह रहा है, जो विदेश मंत्री हैं वो ये कह रहे हैं कि चीन के साथ रिश्ते सामान्य नहीं हैं जब तक पहले जैसी स्थिति में सेना वापस नहीं जाती है उनकी अप्रैल 2020 की, जिसकी बात भारत बार-बार कह रहा है, तब तक हालात सामान्य नहीं हो सकते हैं। कई जगहों पर डिसएंगेजमेंट हुआ है, वो भी कई राउंड्स जो बातचीत हुई, चाहे कूटनीतिक स्तर पर या फिर सैन्य स्तर पर, उसके बाद कुछ जगहों पर डिसएंगेजमेंट हुई, लेकिन अभी भी कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं, कम से कम तीन पॉइंट्स ऐसे हैं जहां पर दोनों सेनाओं के बीच डिसएंगेजमेंट नहीं हुई है। तो ये स्थिति एक तरफ बनी हुई है, तनाव बिल्कुल है, और दूसरी तरफ हालत ये है कि तवांग में एक बार फिर से चीनी सेना ने घुसपैठ की, उन्होंने एक भारतीय पोस्ट पर कब्जा करने की कोशिश की। इस पर रक्षा मंत्री ने संसद में बयान दिया, कहा कि एक तरफा कोशिश थी ये पीएलए की यथास्थिति बदलने की, लेकिन भारतीय सेना ने उनको पीछे धकेल दिया। लेकिन ये क्या बताता है? ये एक उकसावे की कार्रवाई है और ये साफ पता चलता है कि चीन की मंशा पहले वाली स्थिति में जाने की नहीं है, बल्कि ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन हड़पने की है, भारत की ज़मीन हड़पने की है। ऐसे में क्या होगा? क्या बातचीत से कुछ भी हल निकलेगा, या फिर ये उम्मीद करनी चाहिए, ये लगातार आशंका है कि चीन ये कोशिशें लगातार करते करता रहेगा और, और ज़मीन पर कब्जा करने की कोशिशें भी उसकी जारी रहेंगी। तो भारत को इसके लिए तैयार रहना होगा। एलएसी पे अलर्ट तो है ही, बिल्कुल हर वक्त अलर्ट रहना होगा। लेकिन एक इंटरेस्टिंग फैक्टर यहाँ पर यह है कि भले ही एलएसी पर इतना तनाव हो, लेकिन जो दोनों देशों के बीच व्यापार है वो चौंतीस फीसदी पिछले साल से ज़्यादा बढ़ा है। चौंतीस फीसदी ये परसेंटेज में है, 115 बिलियन डॉलर दोनों देशों के बीच व्यापार हो गया है पिछले साल के मुकाबले, ये बढ़ा है। तो ये अपने आप में एक आश्चर्यजनक बात है कि इतने बॉयकॉट की बातें होती हैं और हर तरह की बातें होती हैं चीन को लेकर, लेकिन ये व्यापार जो है वो असल में बढ़ा है। तो भारत को वैसे पैनी नज़र रखनी होगी 2023 में भी एलएसी पर, ताकि चीन के मंसूबे ज़मीन हड़पने के, भारत की ज़मीन हड़पने के मंसूबे कामयाब ना हो सके। लेकिन ये एक तनाव लगातार बना रहेगा और रिश्ते, जैसा कि भारत बार-बार कह रहा है, तब तक सामान्य नहीं होंगे जब तक कि चीन पहले वाली स्थिति में नहीं जाता और ये उकसावे की कार्रवाई बंद नहीं करता।
दूसरी जो अहम खबर है जो दुनिया भर पर असर डाल रही है और भारत पर भी असर डाल रही है, वो है रूस यूक्रेन युद्ध। अब ये क्यों बहुत अहम है? 24 फरवरी को 2022 में पुतिन ने युद्ध का ऐलान किया और उसके बाद हमने देखा है कि हालात क्या बने। दुनिया भर के सप्लाई चेन्स पर असर पड़ा है और सबसे ज़्यादा जिस चीज़ को लेकर बात हो रही है वो है तेल। अब तेल को लेकर एक प्राइस कैप लगाया गया है, यानी कि इससे ज़्यादा प्राइस पर तेल नहीं खरीदा जाएगा रूस से। लेकिन हमने ये भी देखा है कि भारत ने जो इंपोर्ट किया है रूस से, जो आयात किया है, वो 21 फ़ीसदी आयात रूसी तेल का वो बढ़ गया है। ये पहले से कहीं ज़्यादा है और इसको लेकर दुनिया भर से दबाव जो है वो भारत झेल रहा है, क्योंकि यूके, यूएस, यूरोपियन यूनियन करीब 40 देशों ने रूस पर कई प्रकार के सैंक्शन लगा रखे हैं, लेकिन भारत जो है वो अभी अपनी बात पर डटा हुआ है। उसका कहना है कि हमारे यहाँ हालात अलग हैं और यूरोप भी जो है वो आयात कर रहा है इतनी इतने सैंक्शंस और इतनी इतने बयानों के बावजूद। लेकिन ये ज़रूर है कि दबाव आने वाले दिनों में और बढ़ेगा, क्योंकि पुतिन ने भी ये ऐलान कर दिया है कि वो युद्ध नहीं रोकेंगे जब तक कि उनके हक में युद्ध नहीं जाता। और ज़ेलेंस्की जो कि अभी प्रेसिडेंट बाइडेन से मिले हैं वॉशिंगटन जाकर, अमेरिकी संसद में भाषण दिया है, उन्होंने भी साफ कहा है कि अपनी ज़मीन देकर हम कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करेंगे, मतलब ये लड़ाई चलती रहेगी, क्योंकि उनको और भी सैन्य और पैसों से मदद बाकी देश वहाँ पर यूके, यूएस और यूरोप जो है वो कर रहा है। तो ऐसे में तेल को लेकर भारत पर दबाव और बढ़ेगा। तो क्या ये समझना चाहिए कि आगे में आगे अगर यूएस जो है वो सैंक्शंस हटाता है वेनेजुएला से, तो वहाँ से भारत को और तेल देख लेने की कोशिश करनी चाहिए, या फिर ईरान से भी अब वापस एक बार फिर से तेल आयात करने की कोशिश करनी चाहिए, जो कि ईरान लगातार कह रहा है कि वो तेल भेजने को तैयार है और उसको वो चाहता है कि ये हो, क्योंकि सैंक्शंस का उसके ऊपर काफ़ी ख़राब असर पड़ा है। तो भारत को शायद अब ये तैयारी करनी चाहिए कि सैंक्शंस जो रूस पर लगे हैं और तेल जो इंपोर्ट भारत कर रहा है उस पर और ज़्यादा अगर सख्ती बढ़ती जाती है बाकी देशों की तरफ से, तो उसके पास ऑप्शंस क्या होंगे। तो ये एक बड़ा अहम मुद्दा है जिसको लेकर भारत को 2023 में काफ़ी सोचना होगा और उस पर काम करना होगा कि किस तरह से यहाँ पर तेल की किल्लत ना हो। तीसरा बड़ा फैक्टर है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान इसलिए बड़ा फैक्टर है क्योंकि हमने ये देखा है कि जो भी वादे अफगानिस्तान ने किए थे वहाँ पर सत्ता लेने के पहले कि समावेशी एक सरकार होगी, महिलाओं को हक मिलेगा, माइनॉरिटीज़ को उनका हक मिलेगा, वहाँ से आतंक नहीं होगा, धीरे धीरे करके ये सभी जो वादे हैं वो एक एक करके ख़त्म होते जा रहे हैं। हम हमने अभी देखा कि किस तरह से महिलाओं की उच्च शिक्षा पर यूनिवर्सिटीज़ में उनके पढ़ने पर रोक लगा दी गई। तो एक एक वादा जो है वो तालिबान तोड़ रहा है। दूसरी तरफ तालिबान और पाकिस्तान के बीच चमन बॉर्डर पर जो उनका बॉर्डर है वहाँ पर लगातार तनाव बढ़ रहा है दोनों देशों के बीच।
हो सकता है कि ये भारत के लिए अच्छी बात हो, लेकिन जो चिंता की सबसे बड़ी बात है वो ये कि आतंकवादी जो गुट हैं वो अफगानिस्तान में अभी भी उतने ही एक्टिव हैं। तो ये खतरा लगातार बना हुआ है कि वहाँ से आतंक का इंपोर्ट जो है वो भारत भी हो सकता है। पाकिस्तान भी एफएटीएफ की ग्रे लिस्ट से निकल गया है, यानी उनको जो एक खतरा था जिसको लेकर वो ब्लैक लिस्ट में नहीं जाना चाहते थे, तो इस खतरे को लेकर उन्होंने जो लगाम कसने की कोशिश की थी टेररिस्ट के ऊपर, वो अब ख़त्म हो गया है, वो खतरा टल गया है, अब वो ग्रे लिस्ट से बाहर आ चुके हैं। तो वहाँ से भी आतंक का खतरा लगातार भारत पर मंडरा रहा है। लेकिन क्या जब एससीओ के लिए अगर बिलावल भुट्टो जो कि वहाँ के विदेश मंत्री हैं अगर भारत आते हैं तो क्या इससे रिश्तों में कुछ बेहतरी आएगी? ये भी देखने वाली बात होगी। क्या वहाँ के जो पीएम हैं वो भी भारत आएंगे आगे, ऐसी ऐसा हो सकता है यहाँ पे कुछ समिट्स होंगी तो क्या वो आएंगे, तो उस समय क्या बेहतर कुछ रिश्ते हो सकते हैं? तो इन सब चीज़ों पर नज़र रखनी होगी, लेकिन अफगानिस्तान पर ख़ास नज़र रखनी होगी क्योंकि अभी बाकी दुनिया का ध्यान जो है वो रूस यूक्रेन पर है। अफगानिस्तान में क्या कुछ हो रहा है वो अभी लोगों की नज़र के सामने बहुत ज़्यादा अहमियत, वेस्ट की नज़र के सामने कम से कम बहुत अहमियत नहीं रखता और ऐसे में वहाँ से खतरा बढ़ सकता है। तो इन सभी चीज़ों पर, इन सभी फैक्टर्स पर, इन देशों पर नज़र रखनी होगी और आगे किस तरह से निपटना है इसके लिए भारत को तैयारी रखनी होगी। नमस्कार।